हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ निकल कर आई है उन सब के बारे में। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों TATA POWER से। तो आज कह सकते हैं TATA POWER में एक बहुत दमदार मूव देखने को मिला, ऑलमोस्ट 4.70% स्टॉक आज इंक्रीज हुआ है, 382.25 पे दोस्तों क्लोजिंग आई है। एंड सत्रह रुपये पंद्रह पैसे से ज़्यादा आज TATA POWER में हमको तेज़ी देखने को मिली है। स्टॉक का हाई जो था वो 387.25 का था और जो ओपन था उसके बाद तीन सौ पैंसठ का देखिए प्रीवियस क्लोज था, फिर ओपन आज 369.45 पे हुआ और उसके बाद जो दमदार मूव दिखा है वो अपने आप में काफ़ी शानदार था। अब आप खुद ही देख सकते हैं क्योंकि शेयर में आज फिर से बावन हफ्तों का हाई लगा है और पिछले मतलब इस पूरे महीने की शुरुआत से दोस्तों स्टॉक में जो मूव देखने को मिला है वो दमदार है। पंद्रह परसेंट से ज़्यादा दोस्तों इस साल में स्टॉक चलता हुआ नजर आ चुका है। तो आप खुद समझ सकते हैं कि जो मूव है वो अपने आप में काफ़ी शानदार देखने को मिला है। एंड नो डाउट देखिए एक बढ़िया तेज़ी के साथ लगातार कारोबार करता हुआ देखने को मिल रहा है। ऐसा नहीं कि सिर्फ TATA POWER ही, पूरे स्पेस में हम कह सकते हैं काफ़ी बढ़िया तेज़ी है। लेकिन आज दोस्तों TATA POWER में तेज़ी हमको देखने को मिली क्यों, सबसे पहले तो आपको इसका रीज़न समझना चाहिए। तो दोस्तों 25 जनवरी को आफ्टर मार्केट ICRA की रेटिंग निकल कर आई। जी हाँ, जो रेटिंग है, सॉरी ICRA की नहीं, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च की रेटिंग निकल कर आई और जो रेटिंग थी वो काफ़ी उन्होंने अपग्रेड कर दी इस कंपनी की। TATA POWER की दोस्तों जो लॉन्ग टर्म इशूअर रेटिंग है उसको इंडिया ए ए से बढ़ाकर इंडिया ए ए प्लस कर दिया गया और मेंटेन रखा उन्होंने अपना स्टेबल आउटलुक। जब भी याद रखिएगा कोई रेटिंग एजेंसी किसी कंपनी की रेटिंग बढ़ाती है, इसका मतलब ये है कि अगर वो कोई कंपनी लोन लेती है तो इसका मतलब ये है कि वो लोन आसानी से रीपे कर सकती है। इसका मतलब मेजरली आप ये समझ सकते हैं। दूसरी बात, फिर ब्रोकरेज शेयर खान का target निकल कर आ गया कंपनी का जो ऑलमोस्ट है तीन सौ नब्बे रुपये का, तो ये भी अपने आप में एक पॉजिटिव कंपनी के लिए कंट्रीब्यूट कर गया। एंड इसीलिए दोस्तों लगातार यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे तो तेज़ी जो है वो हमको देखने को मिल रही है। दूसरी बात, आज बाजार के चलते चलते भी एक और खबर निकल कर आ गई जिसने भी दोस्तों इस कंपनी के अंदर हम कह सकते हैं और जान डाल दी। वो क्या रेट आज खबर थी, आज दोस्तों खबर निकल के ये आती है कि TATA POWER की रिन्यूएबल एनर्जी TPREL ने सक्सेसफुल कमीशन किया है और यहाँ पर बनाया है, वन ऑफ द पायनियर्स है ये, of 1040 K W bifacial solar system project with Singmari tea estate, Asia's largest tea estate. ये दोस्तों पहला ऐसा इंस्टॉलेशन किया गया है off on ground bifacial modules in the eastern India. ऐसा दोस्तों बेसिकली आज कंपनी ने बताया। तो ये अपने आप में देखिए कंपनी ने बहुत ही बढ़िया काम किया। तो लगातार दोस्तों जो कंपनी को ऑर्डर्स मिल रहे हैं, जो एग्जीक्यूशन हमको देखने को मिल रहा है, बाजार उसको भी I think सराहता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी बात ये भी है, याद रखिएगा बजट आने वाला है और बजट के अंदर माना ही जा रहा है कि रिन्यूएबल एनर्जी से जुड़ी हुई कंपनीज के लिए सरकार बड़ी सौगात ला सकती है। बहुत ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर का अनाउंसमेंट सरकार कर सकती है इस पूरे सेक्टर के लिए, सरकार का फोकस रहने वाला है, इसीलिए भी ये पूरा जो सेक्टर है वो फोकस में। तो मेरे हिसाब से TATA POWER इसके कारण काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में। और दूसरी बात, एक और बात ध्यान रखिएगा, कंपनी के 9 फेब को यार, ठीक है, नाइन्थ ऑफ फेब को कंपनी के रिजल्ट्स भी आने वाले हैं, तो 9 फरवरी और इंपॉर्टेंट होने वाले हैं because इससे इसमें आपको पता चलेगा कि हाँ कंपनी की ग्रोथ कितनी देखने को मिली है। बाकी स्टॉक में मूव दमदार है।
और ये देखना है कि यहाँ से चार सौ रुपये का लेवल कब तक दिखाता है। और मेरे हिसाब से बहुत जल्द इसका चार सौ का लेवल आ सकता है, क्योंकि याद रखिएगा बजट पास में है तो बजट की रैली भी हमको देखने को मिल सकती है। और बजट के दिन अगर यहाँ पे अनाउंसमेंट हो गया तो चार सौ रुपये का लेवल बहुत बड़ी दूरी नहीं दिखाता है। बट मैं आपसे ये बात भी ध्यान रखिएगा, स्टॉक चल चुका है तो मुनाफा वसूली आगे पीछे बिल्कुल आपको आती हुई नज़र आएगी भी। अब कल दोस्तों स्टॉक एक जो काफ़ी ज़्यादा एक्शन में रहने वाला है वो है Bajaj Finance का। Bajaj Finance के दोस्तों नंबर्स निकल कर आ चुके हैं, करीबन सात हज़ार दो सौ पर दोस्तों आज स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी, one point six two percent share चला था और नंबर्स भी कंपनी के रिलीज़ कर दिए गए। तो नंबर्स किस प्रकार के निकल के आपको ये बता देता हूँ। तो Bajaj Finance के नंबर कुछ इस प्रकार से, सी एन बी सी की एक्सपेक्टेशंस थी three thousand five hundred ninety one crore का प्रॉफिट आएगा, लेकिन आया कितना three six three nine crore का, यानी उनके अनुमान से भी बेहतर कंपनी के नतीजे निकल कर आए। यहीं अगर और बात करता हूं तो दोस्तों C N B C T V का पोल था प्रॉफिट का, जैसा आपको मैंने बताया उससे वन पॉइंट थ्री परसेंट ज़्यादा है। वहीं जो नेट इंटरेस्ट इनकम है करीबन सात हज़ार छः सौ दस करोड़ पे मान के चल रहा था सी एन बी सी, आया कितना है नौ हज़ार दो सौ नब्बे करोड़, बाईस परसेंट ज़्यादा दोस्तों एक्सपेक्टेशन से इनके नंबर्स निकल कर आए हैं सी एन बी सी के पोल से। वहीं अगर मैं बात करता हूँ पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर के अंदर, मतलब सॉरी पिछले साल से इस साल के अंदर, तो दोस्तों पिछले साल कंपनी का मुनाफा था टू नाइन सेवन थ्री करोड़ का, इस बार आया थ्री सिक्स थ्री नाइन करोड़ का, बाईस परसेंट का सालाना तौर पे कंपनी ने मुनाफे में जंप दिखाया। नेट इंटरेस्ट इनकम कंपनी की सेवन फोर थ्री सिक्स करोड़ थी, नाइन टू नाइन थ्री करोड़ आ गई, करीबन पच्चीस परसेंट कंपनी का नेट इंटरेस्ट इनकम पिछले साल के मुकाबले इस साल बढ़ा। तो अपना अपने नतीजे दोस्तों कंपनी ने काफ़ी दमदार पेश करे हैं। कंपनी का जो टोटल ए यू एम है वो करीबन दोस्तों पैंतीस परसेंट बढ़ता हुआ नजर आया, करीबन तीन लाख दस हज़ार नौ सौ अड़सठ करोड़ पर हमको देखने को मिला, जो पहले करीबन दो लाख तीस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ था। तो ये भी अपना आप में कह सकते हैं कि कंपनी ने बढ़िया जंप दिखाई। नेट इंटरेस्ट इनकम आपको मैंने बताया कंपनी की बढ़ती हुई नजर आ गई, राइट। तो बहुत अच्छे नंबर्स कंपनी ने पेश करे। जो इनके ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है वो करीबन अब पॉइंट नाइन फाइव परसेंट पर आ चुके हैं, जो पहले one point one four percent थे। तो कंपनी के जी एन पी भी कम हो गए, तो इसके कारण कंपनी का जो नेट एन पी है वो भी डिक्लाइन होता हुआ नजर आया two point three seven percent, जो पहले पॉइंट फोर वन परसेंट था। कंपनी की जो प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो है वो करीबन सिक्सटी टू परसेंट पर हमको देखने को मिला on stage three assets of as of December thirty one twenty twenty three. बाकी जो भी देखिए नंबर्स हमको देखने को मिले वो बढ़िया है। याद रखिएगा कंपनी ने हाल ही में क्यू आई बी से पैसा भी रेज किया था करीबन आठ हज़ार आठ सौ करोड़ इस क्वार्टर के अंदर, तो ये भी इंपॉर्टेंट बात थी। बट नो डाउट जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये बॉटम लाइन नंबर्स कंपनी के काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिले एंड बिल्कुल Bajaj Finance की देखिए परफॉर्मेंस इस प्रकार की आना ये बहुत बढ़िया शो करता है। कल दोस्तों एक और स्टॉक जो एक्शन में रहेगा वो कौन सा है, आईटीसी। जी हाँ, आज करीबन चार सौ अड़तालीस रुपये सत्तर पैसे में बंद हुआ और इस साल की शुरुआत से अगर देखा जाए तो आईटीसी में थोड़ी सी हमको मुनाफा वसूली देखने को मिली है। स्टॉक चार परसेंट गिरता हुआ नजर आया, लेकिन आज दोस्तों कंपनी के नंबर्स निकल कर आए। जो कंपनी के नतीजे है वो आप देख सकते हैं। कंपनी के एक्सपेक्टेशंस थी कि प्रॉफिट रिपोर्ट करेगा पाँच हज़ार एक सौ तीस करोड़, लेकिन आया कितना है five thousand five hundred seventy two crore, यानी एक्सपेक्टेशन से काफ़ी ज़्यादा बेहतर दोस्तों कंपनी ने अपना मुनाफा दिया।
अगर मैं बात करता हूँ सीएनबीसी के एक्सपेक्टेशन से, कंपनी के एक्सपेक्टेशंस मतलब कंपनी के एक्चुअल नंबर्स, तो दोस्तों प्रॉफिट कंपनी का 8.6 परसेंट ज़्यादा आया, लेकिन रेवेन्यू सत्रह हज़ार पचास करोड़ के आसपास की एक्सपेक्टेशंस थी, आया कितना है 16,483 करोड़, यानी तीन परसेंट दोस्तों एक्सपेक्टेशन से कम नंबर्स कंपनी के निकल कर आए। कंपनी का इबिटा छः हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ के आने की एक्सपेक्टेशंस थी, six zero two four crore आया, यानी सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट कंपनी का इबिटा कम आया। कंपनी के मार्जिन करीबन thirty seven point seven percent आने चाहिए थे, आए कितने हैं 36.6 परसेंट, यानी 110 बेसिस पॉइंट दोस्तों कंपनी का मार्जिन भी कम आया है। तो मार्जिन में कह सकते हैं खासा कमी देखने को मिली because expectations ज़्यादा थी। वही अगर नंबर्स को हम कंपेयर करते हैं दोस्तों सालाना तौर पे, तो कंपनी का रेवेन्यू करीबन 1.6 परसेंट बढ़ा है, मुनाफा 10.8 परसेंट बढ़ा है। लेकिन चिंता वाली बात क्या है कि दोस्तों कंपनी का जो मार्जिन है वो करीबन 180 बेसिस पॉइंट कम होता हुआ नजर आया। पिछली बार दोस्तों कंपनी के मार्जिन 38.4 परसेंट थे और इस बार करीबन 36.6 परसेंट रह गए। तो आईटीसी के नंबर्स में हम ज़्यादातर यही कह सकते हैं कि ज़्यादा नंबर्स ने कोई उत्साह नहीं दिखाया। नंबर्स का अगर देखा जाए बॉटम लाइन तो थोड़ा सा निराशाजनक आए because company के मार्जिन में डिक्लाइन देखने को मिला है। और दोस्तों मार्जिन में डिक्लाइन देखने को मिलना ये कोई अच्छी बात नहीं होती है, राइट। मुनाफा ज़रूर कंपनी ने दिया है बट दस परसेंट का दिया है। सालाना तौर पे कंपनी का रेवेन्यू भी मात्र एक परसेंट से बढ़ा है, तो ये भी कोई बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हमको देखने को नहीं मिली है। कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया है, करीबन छः रुपये पच्चीस पैसे का आपको प्रति शेयर डिविडेंड मिलता हुआ नजर आएगा। और आठ फरवरी दोस्तों याद रखिएगा वो डेट है जब कंपनी ने आ, आ, इसकी रिकॉर्ड डेट रखी है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन हाँ, सेक्टर वाइज अगर रेवेन्यू बात करते हैं हम, सेगमेंट वाइज जो रेवेन्यू है, तो दोस्तों कंपनी का सेगमेंट वाइज रेवेन्यू में करीबन सालाना तौर पे जो एफएमसीजी बिजनेस है वो सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट बढ़ा है और जो ओवरऑल टू ईयर का कैगर है वो करीबन ट्वेल्व पॉइंट एट परसेंट का है। अब इसके अंदर याद रखिएगा वेरियस कैटेगरीज है जैसे staples, dairy, beverages, fragrance, personal wash, home care, agarbattis, notebooks, ये सब है। तो यहाँ पे जो कंपनी का मार्जिन है वो करीबन एक्सपांड हुआ है सौ बेसिस पॉइंट सालाना तौर पे to eleven percent. Cigarette business की अगर बात करता हूँ दोस्तों, सिगरेट बिजनेस कंपनी का जो रेवेन्यू और सेगमेंट है पीबीआईटी वो ऑलमोस्ट 2.3 परसेंट से इंक्रीज हुआ है। जो दो साल की कैगर रही है वो करीबन परसेंट की रही है और नेट सेगमेंट रेवेन्यू करीबन 9.4 परसेंट पर रहा है, ये दोस्तों कंपनी ने बताया। जो मार्केट स्टैंड है वो ये रीइंफोर्स करता है कि कंपनी का फोकस है प्रोडक्ट पोर्टफोलियो पे, कंपनी मार्केट इंटरवेंशंस और अजाइल एग्जीक्यूशन के ऊपर फोकस कर रही है और डिफरेंशिएटेड और प्रीमियम ऑफरिंग्स दोस्तों कंपनी करने की कोशिश करती है, ऐसा कंपनी ने बताया। और सस्टेन्ड यहाँ पर भी वॉल्यूम रिकवरी है ज़रूर। देखिए जो ऑब्जर्व यही हुआ है कि थोड़ा सा इलिसिट ट्रेड है, यानी थोड़ी बहुत हम कह सकते हैं एक्शन से टैक्स स्टेबिलिटी पे है, वो भी प्रॉब्लम ज़रूर है इस पूरे बिजनेस में। जो होटल वाला बिजनेस है दोस्तों वो सबसे बढ़िया रहा है इस बार, ये कंपनी ने बताया। करीबन कंपनी का ये जो बिजनेस है, जो पीबीआईटी है, profit before interest and tax, वो करीबन 18 परसेंट से इंक्रीज हुआ है और 57 परसेंट सालाना तौर पर इंक्रीज हुआ है। जो कंपनी का इबिटा है वो ऑलमोस्ट दोस्तों 470 बेसिस पॉइंट जो कंपनी के मार्जिन है वो बढ़ते हुए नजर आए करीबन 36.2 परसेंट पे। जो हायर रेवेन्यू ये भी आपको देखने को मिला है, स्ट्रक्चरल कॉस्ट कंपनी की ठीक रही है। तो इस बार जो होटल का बिजनेस है वो नो डाउट काफ़ी बढ़िया किया है।
बट let's see कल किस प्रकार से शेयर करता है इसके ऊपर। नेक्स्ट दोस्तों आता है Vodafone idea. आज कंपनी के नंबर्स निकल कर आए। सो नंबर्स आप देख सकते हैं Vodafone idea के करीबन दस हज़ार छः सौ इक्कीस करोड़ दोस्तों कंपनी की सेल थी पिछले साल, वो बढ़कर ten thousand six hundred seventy three crore हुई है, कुछ खास बढ़त नहीं है। प्रीवियस क्वार्टर में दस हज़ार सात सौ सोलह करोड़ थी। अब कंपनी की दोस्तों सेल लगभग इसी प्रकार से लगातार हमको देखने को मिली है, कोई ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलता है। इस बार दोस्तों कंपनी का मुनाफा तो चलिए आता ही नहीं है, मतलब जो नुकसान है, जो कंपनी का घाटा है वो कम हुआ है। सात हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ का घाटा था, करीबन six nine eight six crore का इस बार दोस्तों कंपनी का घाटा निकल कर आया है। यानी कंपनी का घाटा पिछले साल के मुकाबले तीन परसेंट कम आया है। वहीं दोस्तों जो कंपनी का घाटा था प्रीवियस क्वार्टर में वो करीबन आठ हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ का था, तो यहाँ पर भी हमको कमी देखने को मिली ठीक ठाक। पहले दोस्तों कंपनी ढाई रुपये प्रति शेयर गंवा रही थी, अब करीबन one point four four rupees पर शेयर गंवा रही है, यानी फोर्टी टू परसेंट दोस्तों कंपनी का ईपीएस बढ़ता हुआ नजर आया पिछली बार से। वन पॉइंट सेवन नाइन का ईपीएस था इससे पहले, यानी नेगेटिव में, अब वो वन पॉइंट फोर फोर का हो गया। तो अगर देखा जाए तो इस क्वार्टर के नंबर्स वैसे ठीक ही दिखते हैं, कोई खराबी खास दिखी नहीं। बाकी आज ट्राई का डेटा निकल कर आया था, वापस से दोस्तों सेम सिचुएशन है, कंपनी अभी भी अपने जो कस्टमर्स हैं उनको लगातार खोती हुई नजर आ रही है, तो वहाँ पर भी कोई खास उम्मीद अब नज़र नहीं आती है। स्पेसिफिकली देखिए Vodafone idea में सिंपल सी बात है, मतलब ये एक ऐसा स्टॉक रहा है जिसके अंदर कुछ खास मतलब दम मतलब नहीं है स्टॉक के अंदर पैसा डालने का। पैसा बन गया पिछले छः महीने में, ये भी आप बहुत बड़ी बात समझिए, बट मतलब इसमें कुछ खास सेंस नहीं है, मेरे को यही साफ लगता है। आखिरी स्टॉक दोस्तों I R E D है। अब आज भी लगातार हमको तेज़ी इसमें देखने को मिल रही है, मतलब कोई भी चेंज नहीं है, आज भी अपर सर्किट लगा और अपर सर्किट जो लगता है मतलब इस प्रकार से लगता है कि कभी भी टूटता हुआ नजर नहीं आता है। तो अपने आप में देखिए बहुत बढ़िया बात है। ऑलमोस्ट कंपनी की जो मार्केट कैप है वो वो forty seven thousand nine hundred ten crore के आसपास हो चुकी है ओवरऑल। स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग याद रखिएगा पैंतीस का हो चुका है। अब देखिए इस, ये स्टॉक इस पूरे हफ्ते जैसा मैंने आपको पहले भी कहा था कि मूड में रहेगा, because ये बात ध्यान रखिए बजट आने वाला है और बजट के कारण ये सारे जो शेयर्स हैं उनमें आपको काफ़ी इसकी उसका असर देखने को मिलेगा। बट ये है कि आप कितना देखिए बजट में इन कंपनीज को लेकर कैपिटल एलोकेशन होता है, ये देखने वाली बात जरूर है। बट रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के ऊपर बहुत फोकस होने वाला है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस पूरी पूरी है। अब आखिरी स्टॉक के बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं जो है सलासार टेक्नोलॉजीज। अब याद रखिएगा फोर इस टू वन का बोनस इसका होने वाला है। कब एक्स डेट है? फर्स्ट फेब को, तो आपके पास आखिरी मौका रहने वाला है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this.